नमस्कार दोस्तों, मैं अनिल सैनी अपने यूट्यूब channel smart auto car insurance में आपका स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे बलेनो कार में जो हुए एक्सीडेंटल डैमेज के बारे में। तो इस गाड़ी के इंश्योरेंस में जो इंश्योरेंस में कवर एड ऑन चीज़ें हैं उसमें अपना engine protect, return to invoice, consumable cover, add on cover, इन सभी से ही इनकी गाड़ी की पॉलिसी लेस है। साथ ही इनकी गाड़ी की जो वैल्यू है वह भी बहुत शानदार है। एवरेजन आठ लाख रुपए के आसपास इसकी वैल्यू आ रही है। अगर ये गाड़ी टोटल लॉस हो भी जाती है तो कस्टमर को आईडीवी के हिसाब से जो छः लाख रुपए आ रहे हैं वो पेमेंट नहीं होगा और कस्टमर को जो इसकी रिटर्न टू इनवॉइस है उसके अकॉर्डिंग इसको एक्स शोरूम प्राइस के अनुमानित इंश्योरेंस कंपनी इसको देगी। इस गाड़ी में जो आपको दिख रहा होगा नीचे की तरफ इंजन भी डैमेज हुआ है। इंजन डैमेज हुआ है यानी कि वो इंजन प्रोटेक्ट में अपना कवर हो जाएगा और जो सामने से बॉडी है वो अपनी zero डिप्रिसिएशन में कवर हो जाएगी। ऐसे ही अगर ये गाड़ी बनती है तो मोटा अंदाज़ा आप लगा सकते हैं कि पाँच से छः लाख रुपए के एवरेजन ये गाड़ी बन जाएगी। लेकिन आप देख सकते हैं इस गाड़ी की जो छत है वो भी बहुत तरीके से डैमेज हुई है और सामने का कांच भी बहुत बुरी तरीके से फूटा हुआ है और इसकी पूरी जो बॉडी है वो कम्प्लीटली हमें चेंज करने को आएगी, क्योंकि इस बॉडी पे वो एक्सीडेंट की वजह से काफ़ी ज़्यादा फ्लेक्सिबल नहीं रही और बॉडी इसकी प्रॉपर ज़्यादा समय तक चल नहीं पाएगी। ज़्यादातर हम इस गाड़ी की बॉडी को अनुमानित चेंज ही करना पड़ेगा। इसके लिए इसका एस्टिमेट जो है वो साढ़े छः सात लाख के आसपास जाएगा, यानी कि ये गाड़ी में बॉडी शेल आराम से बैठ जाएगा। तो हम बॉडी शेल के साथ इसका प्राइस लगा रहे हैं तो उसमें समथिंग बैठ रहा है छः लाख रुपए के एवरेजन, या यानी कि एक टोटल लॉस गाड़ी को हम अगर बनाते हैं तो उसमें कितना क्या खर्चा आता है। अंदर की फिटिंग की बात कर लेते हैं तो उसमें भी पूरे एयरबैग्स जो हैं वो फट गए हैं और डैशबोर्ड भी पूरी तरीके से डैमेज हो चुका है। या तो इसमें अब आगे के सामने की इम्पैक्ट की वजह से हो सकता है अपनी कॉलमिन भी चेंज हो, यानी कि चालीस से पचास हज़ार रुपये का वो खर्चा अलग से है। पीछे भी देख लेते हैं, सीटें भी बुरी तरीके से डैमेज हुई हैं, यानी कि गाड़ी की फुल्ली तरीके से टोटल लॉस में जाने के पूरे चांसेस हैं। अगर ये गाड़ी टोटल लॉस में जाती है तो इसमें इंश्योर्ड को इनकी रिटर्न रिटर्न टू इनवॉइस के जगह देखा जाए तो इसमें एवरेजन कस्टमर को आठ से नौ लाख रुपए के आसपास इनको मिलने के पूरे चांसेस हैं। जबकि अगर हम रिटर्न टू इनवॉइस नहीं लेते हैं तो हमारी गाड़ी की जो आईडीवी है वो इनकी साढ़े पाँच लाख रुपए आ रही थी, यानी कि तीन लाख रुपए के आसपास का इनको तुरंत में नुकसान हो जाता।
अगर ये गाड़ी की रिटर्न टू इनवॉइस नहीं लेते तो। रिटर्न टू इनवॉइस के बारे में मैंने पिछले वीडियो में आपको बता चुका हूँ कि रिटर्न टू इनवॉइस होता क्या है और हमें अपनी गाड़ी, हमें गाड़ी पे रिटर्न टू इनवॉइस क्यों लेना ही आवश्यक है। अगर हम नहीं लेते हैं तो मान लीजिए हमारी गाड़ी की कभी इस तरह से कोई एक्सीडेंट हो जाए या कोई बड़ा एक्सीडेंट हो जाए तो उस समय जो हमारी गाड़ी बन नहीं सकती, तो उस स्थिति में हमारी गाड़ी की इंश्योरेंस वैल्यूएशन करता है। तो उसके अनुसार अगर हमारी गाड़ी रिटर्न टू इनवॉइस है तो हमारी एक्स शोरूम प्राइस के हिसाब से हमारी गाड़ी का पेमेंट हो जाता है, इंश्योरेंस पेमेंट करती है। और अगर, अगर हमारी गाड़ी में रिटर्न टू इनवॉइस नहीं होता है तो फिर वो आईडीवी के अकॉर्डिंग इंश्योरेंस कंपनी हमारा पेमेंट करती है। उसमें हमारी गाड़ी की आईडीवी अगर मान लीजिए तीन लाख रुपए है तो इंश्योरेंस तीन लाख रुपए के एवरेजन हमें पेमेंट करेगी। और अगर टू रिटर्न टू इनवॉइस है और हमारी गाड़ी की जो वैल्यूएशन है, वैल्यू आ रही है वो तीन लाख रुपए अगर आ रही है और रिटर्न टू इनवॉइस है तो हमारी गाड़ी जब हमने सेल परचेस करी थी, यानी शोरूम से जब हमने गाड़ी को उठाया था, उस समय जो गाड़ी की वैल्यू जो एक्स शोरूम प्राइस रहती है वो हमें इस पॉलिसी पे या इस रिटर्न टू इनवॉइस की मदद से हमें वो वैल्यू हमारी गाड़ी की मिल जाती है। तो रिटर्न टू इनवॉइस लेने का सबसे बड़ा एक फ़ायदा यह भी है, अगर मान लीजिए इसकी बॉडी ज़्यादा डैमेज नहीं भी होती तो हम कह सकते थे कि इंजन प्रोटेक्ट जो था हमारा वो समय हमारी गाड़ी के काम में आ जाता, और इंजन इंजन डैमेज भी हो तो भी हमारी गाड़ी का इंजन इंश्योरेंस में कवर हो जाता। तो दोस्तों मैं इसी तरह के वीडियो आपके लिए लेके आता हूँ अपनी गाड़ियों के लिए। अगर आपके घर में भी कोई गाड़ी है तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल से जुड़ें, जिससे आगे से जो जो लेटेस्ट अपडेट जो इंश्योरेंस से होती है मैं उनसे आपके साथ शेयर कर सकूँ और इस चीज़ का फ़ायदा आपको भी मिले अपने फैमिली मेम्बर्स में। सभी लोग इस वीडियो को सब्सक्राइब करें और देखें कि गाड़ी के बारे में अगर मान लीजिए गाड़ी की इस तरह स्थिति ऐसी हो जाए तो हमें सिचुएशन में क्या करना होगा। ऐसे मैंने कई तरह के वीडियो अपनी यूट्यूब चैनल में रख अपलोड करके रखे हैं। आप एक एक करके इनको देख सकते हैं और इंश्योरेंस के बारे में अच्छी तरीके से अपनी पूरी जानकारी इकट्ठी कर सकते हैं। तो दोस्तों आगे से जब भी आप इंश्योरेंस कराएंगे तो अपनी गाड़ी में return to invoice, engine protection है ना, add on cover, consumable cover अवश्य कराएं।